जय हिंद, सभी देशवासियों को प्रणाम। yoglife चैनल में आपका स्वागत है। चलिए बात करते हैं मधुमेह क्यों होता है। लोग कहते हैं कि मधुमेह चीनी खाने से होता है, परंतु ये बिल्कुल गलत है। मधुमेह होता है हमारे खराब आदतों के कारण, खराब दिनचर्या के कारण, खराब आहार व्यवहार के कारण। आहार व्यवहार it means खराब खान पान के कारण। अब खराब खान पान क्या है वो जान लेते हैं। अगर कोई पेशेंट डॉक्टर के पास जाता है या फिर जिम वाले या फिर आम आदमी भी, लोग बोलते हैं कि हर दो दो घंटे पे आपको खाते रहना चाहिए शुगर वाले पेशेंट को। आप खुद सोचिए आ, कि अगर आपको एक काम को हर दो दो घंटे पे एक ही काम को बार बार करने को बोला जाए तो आपको कैसा लगेगा। वही चीज़ है हमारे खान पान के साथ। अगर हम हर हर एक दो दो घंटे पे खाते हैं आ, तो हमारा शरीर जो है, हमारे अंदर जो लीवर है, अग्नाशय, आमाशय, पाचन तंत्र जो भी है आ, वो खाना को पचाने में लग जाता है और एक खाना को पचने में तीन घंटा लगता है। आ, तो आप खुद सोचिए आ, कि हर दो दो घंटे पे आप खाना खाइएगा आ, तो वो खाना पचेगा कैसे। अगर आ, पहले खाना खा लिए, फिर खाना खा लिए आ, और हमारा जो अग्नाशय पाचन तंत्र है आ, वो पहले वाला खाना को छोड़कर दूसरे वाले खाने पे लग जाएगा, तो पहला वाला खाना तो पचा नहीं आ, तो खाना नहीं पचने से बहुत सारी बीमारियां होती हैं। आपको पता होगा आ, न, खाना नहीं पचने से होता है, आ, गैस की बीमारी हो जाएगी, हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकता है, आपके ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाती है जिससे मधुमेह होता है, और भी कई तरह के प्रॉब्लम होते हैं। तो यही इन सब आदतों को सुधारना है और अपने दिनचर्या को सही करना है और अपने खान पान में सुधार करना है। तो चलिए इस वीडियो के साथ बने रहिए और इस वीडियो को जितना हो सकता है उतना शेयर कीजिए और हमारे भारत को मधुमेह मुक्त बनाने में एक कदम आप भी बढ़ाइए। इस वीडियो को जितना हो सकता है उतना शेयर कीजिएगा, तो लोगों का भला होगा। चलिए बात करते हैं वो कौन-कौन से आहार हैं जो हमें रेगुलर लाइफ में डायबिटीज़ से बचने के लिए शामिल करने चाहिए। तो आपको याद रखना होगा कि फाइबर युक्त कौन-कौन से आहार हैं। पहला है आपका अलसी, दूसरा है दाल, तीसरा है मेथी और अमरूद। जो लोग शुगर के पेशेंट होते हैं उन्हें कब्ज़ से रिलेटेड काफ़ी दिक्कतें होती हैं, तो आपको अमरूद काफ़ी फ़ायदेमंद करेगा। और इसके साथ-साथ आपको हरे पत्तेदार सब्जियां, आंवला, tarbuj, कद्दू, टमाटर साथ में शामिल करने चाहिए। और ये सब आहार के अलावे अपने डेली दिनचर्या में डेली लाइफ में आपको डेली योगासन एवं एक्सरसाइज करने चाहिए। मैं योगासन पे भी वीडियो बना दिया हूँ जो आपको मधुमेह से कंट्रोल करने के लिए काफ़ी फ़ायदा करेगा। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से जाकर इस वीडियो को वॉच कर सकते हैं और इस वीडियो को जितना हो सकता है उतना शेयर कीजिए और अपने भारत को मधुमेह मुक्त बनाइए। ओके, धन्यवाद। Thanks for watching. Next video में मिलते हैं।